हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे lysosome के बारे में। lysosome के बारे में सबसे पहले किसने बताया था? डी ड्यूवे ने। और कब बताया? 1955 में। आज हम ये देखेंगे कि lysosome कैसे बनता है और ये कैसे वर्क करता है। सबसे पहले हम देखते हैं, ये सेल का न्यूक्लियस है, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं? केंद्रक। इसके साथ ये क्या लगी हुई है? अंतर्परद्रव्यी जलिका। अंतर्परद्रव्यी जलिका को इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम। और सभी को पता है इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है, रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम और स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम। ये जो रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम है, इस पे ये राइबोसोम लगे होते हैं। इसके स्ट्रक्चर कैसी होगी? रफ होगी, तभी इसको रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम बोलते हैं। ये जो रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम है, ये एक एंजाइम रिलीज करेगी जिसे हम हाइड्रोलाइटिक एंजाइम कहते हैं, और ये एसिडिक इन नेचर होता है, मतलब अम्लीय नेचर का होएगा। और ये जो एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम है, ये जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम रिलीज करेगी, ये इनएक्टिव अवस्था में होएगा, और ये इनएक्टिव हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होएगा, ये फिर है ना गोल्जी बॉडी में जाएगा। यहाँ पे गोल्जी बॉडी है जो इसको क्या करेगी? शेप प्रदान करेगी और बॉडी प्रदान करेगी, और इस इनएक्टिव हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को एक्टिव हाइड्रोलाइटिक में बदलेगी। जब ये पूरा बन जाएगा तो ये ना इसको ये एक पार्टिकल रिलीज करेगी जिसे हम lysosome कहते हैं, जिसमें एक्टिव हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होता है और एसिडिक इन नेचर होता है। अब हम ये देखते हैं कि ये कैसे काम करता है lysosome. जो lysosome है ये फेगोसाइटिक नेचर पे वर्क करेगा, मतलब बाहर के भोजन को या बैक्टीरिया को इनगल्फ करके डाइजेस्ट करेगा। सबसे पहले हम देखते हैं ये क्या है, पूरी सेल है, और ये सेल की क्या होगी, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी जो इसको इन्वायरमेंट से अलग करती है। अब यहाँ पे हम लेते हैं कि कोई फूड पार्टिकल या बैक्टीरिया वायरस आ गया, तो ये जो अंदर सेल के अंदर जाएगा तो यहाँ पे जो lysosome होगा वो क्या करेगा, इसको इनगल्फ कर लेगा। इनगल्फ मतलब इस पार्टिकल को चारों ओर से घेर के अपने अंदर ले लेगा, और घेरने के बाद में ये यहाँ पे अपना हाइड्रोलाइटिक एंजाइम रिलीज कर देगा, और फिर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम रिलीज होने के बाद में जो बाहर का पार्टिकल होंगे इस उसके बड़े अणु छोटे छोटे अणुओं में टूट के डाइजेस्ट हो जाएंगे। ये ऐसे यहाँ पे डाइजेशन हो गया इसका। इसी प्रकार से ये lysosome सेल के अंदर भी ऑर्गेनेल को इनगल्फ कर लेता है और उसके बड़े अणुओं को छोटे छोटे अणुओं में तोड़ के डाइजेस्ट कर देता है। तो इससे हमें ये समझ में आया कि lysosome फेगोसाइटिक नेचर से नेचर से पार्टिकल्स को डाइजेस्ट करता है। अब हम स्ट्रक्चर देखते हैं इसकी।
ये किसकी स्ट्रक्चर है? ये lysosome की है। मतलब ये इसकी बाहर की ये मेम्ब्रेन दिखाई दे रही है, ये किस, क्या है? lysosome की मेम्ब्रेन है। ये single cell, single membrane organelles है, मतलब इसमें एकल झिल्ली होएगी और इसके अंदर का ये स्पेस होएगा, इन्हें क्या बोलेंगे? ल्यूमेन या मैट्रिक्स। इस ल्यूमेन या मैट्रिक्स में क्या प्रेजेंट होएगा? हाइड्रोलाइटिक एंजाइम। जैसे ये जो दिखाई दे रहे हैं इसे डाइजेस्टिव एंजाइम या हाइड्रोलाइटिक एंजाइम बोलेंगे। इसमें प्रोटीन भी प्रेजेंट होएगा। और ये इसमें ये दिखाया गया है, ये इंडोसाइटोसिस की प्रक्रिया से ग्रहण किए गए पदार्थों को पाचन में सहायक होते हैं। अब हम इसको प्रैक्टिकल रूप से देखते हैं। ये क्या है? नींबू। इसको हम, इसको हम एज ए lysosome लेते हैं। ये इसकी जो मेम्ब्रेन होगी इसे क्या बोलेंगे? lysosome की मेम्ब्रेन या झिल्ली। और इसमें ये जो मैट्रिक्स दिखाई दे रहे हैं ये क्या होगा? lysosome का मैट्रिक्स या ल्यूमेन। और इसमें ये जो नींबू का रस है इसे हम क्या बोलेंगे? हाइड्रोलाइटिक एंजाइम। और इस ये जो बीज लगा हुआ है इसे क्या बोलेंगे? प्रोटीन। अब ये कैसे वर्क करता है इसको देखते हैं। मान लो ये पूरी एक सेल है, ये न्यूक्लियस हो गए, ये सेल के ऑर्गेनेल्स हो गए जैसे lysosome, endoplasmic reticulum, ribosome etcetera. अब ये क्या करेगा कि इसको हम lysosome को आत्मघाती सेल ही बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? और क्या, क्या है कि इसमें जब खुद बहुत ज्यादा हाइड्रोलाइटिक एंजाइम प्रेजेंट हो जाता है और ये इसे ऐसे लगता है कि आसपास की सेल अच्छे से वर्क नहीं कर रही है, तो ये अपने आप में खुद में ब्रस्ट हो जाएगा और अपना हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है ऐसे और ऑर्गेनेल्स में रिलीज कर देगा और फिर वो ना ऑर्गेनेल्स क्या हो जाएंगे, लाइसिस हो जाएंगे और पूरी सेल डैमेज हो जाएगी। और फिर इस प्रोसेस से ये सेल एक्सक्रिएट हो जाएगी, डैमेज सेल। इसी प्रोसेस से lysosome वर्क करता है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you.